जी हालो नमस्कार सुवागत इक बर फिर से आप सभी का आपके ही अपने हर्याना मौसम समाचार के इस वीडियो में जी हाँ यहाँ आप जानेंगे अपने सहर के मौसम का ताज़ा हल जी अगर आप हर्याना के किसी भी जिले से इस वीडियो को देख रहे हैं जिहां चलिए सुरू करते हैं क्या रहेगा आगे हरियाना का मौसम समाचार जिहां आपको बता दें हरियाना में हिजार समेत कई जिलों में हलकी तेज बारिज जाने आगे कैसा रहेगा मौसम का ताजहाल जिहाम आपको बता दें हरियाना में पिछले लंबे समय से हिसार में मौसम खुसक बना हुआ था जिसके कारण लोगों को गर्मी का एसास हो रहा था और गर्मी बढ़ने का कारण मौसम विग्याने विभाग मानसून ब्रेक बता रहे थे मंगलवार को मौसम बदल गया है है याना के कई सहरों में बारिस हो रही है तो हिसार में दोपहर को मौसम बदला और आज़ी के साथ बादल छा गए काले बादलों के कालत धूप नहीं होने से लोगों को कुछ राद मिली है मगर उमस भी बड़ी अब 25 सितंबर तक इस तरह का मौसम बड़े रहने की आसार है और कुछ जगव पर तेज बारिस भी हो सकती है मंगलवार को दिवानी, रोहतक, बाहत्रोगड और जजजर में तेज बारिस हुई तो वहीं NCR के वे कही जिलों में जमकर बादल बरते में मानसून दच्छन टर्फ की ओर नीचे की ओर तरफ आने से हर्याणा में मौसम में बड़ला हुआ है इसके बाद 25 सितंबर तक बीज बीज में राजी के उत्तरवा दच्छन छेत्रों में के जिलों के ज्यादत तरिस्तानों पर हवा हुआ हुआ गरत चमक के साथ हलकी से मध्यम बारिस परंद 25 छेत्र के जिलों में कहीं कहीं हलकी बारिस होने की संभावना है जिससे दिन के तापमार में गिरावट होने की संभावना है इस दोरान उत्रिवा दच्छन पूर हर्य हर्याना के कुछ एकिस्तानों पर तेज बारिष की वी संभावना है जिहां ये थी हर्याना से जुड़ू ही मौसम की ताहा जानकारी मिलते आप सभी को अगले वीडियो में तब तक टी आर निश के साथ बने रहिएगा चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दि जियाद जय हिंद जय भारत